नमस्कार साथियों, एक बार पुनः मैं चंद्र प्रकाश चेलक स्वागत करता हूं आप सभी का COMPETITION ACADEMY के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हम बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ कृषि उपज मंडी अधिनियम 1972 और इस अधिनियम का पहला लेक्चर आप तक पहुंच चुका है। काफी सारे लोगों ने आप इस वीडियो लेक्चर को देखा, बहुत ही सारगर्भित तरीके से इस अधिनियम के जो भी मूलभूत तथ्य थे और अवधारणाएं थे परिभाषा वाले खंड का, इसे हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो अगर आप एग्जाम दे रहे हैं कौन सा, छत्तीसगढ़ राज्य कृषि उपज विपणन बोर्ड परीक्षा जो आयोजित हो रहा है, इसका फॉर्म भराया भी जा रहा है, इसमें आप शामिल हो रहे हैं और आप पहला लेक्चर को नहीं देखे हैं तो मैं आपको पहले सजेस्ट करूंगा कि आप सबसे पहले इस अधिनियम का पहला लेक्चर बिल्कुल देखिए और उसके बाद लेक्चर नंबर टू यानी क्लास टू को आज के सेशन को आप यहाँ पर देखिएगा। तो ये जो सेशन जो स्टार्ट किया जा रहा है अधिनियम सीरीज जो है, तो आप देखेंगे यहाँ पर ये ओरिजिनल बुक है आपका छत्तीसगढ़ कृषि उपज मंडी अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर का। तो काफी मोटी चौड़ी ये किताब है और इस किताब काफी सारगर्भित तरीके से, इस किताब को काफी सारगर्भित तरीके से यहाँ पर निकाला जा रहा है, ठीक है, कृषि उपज मंडी अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत, ठीक है। तो ये जो किताब है बहुत ही सारगर्भित तरीके से इस बहुत ही मोटी किताब को आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसे बनाया गया है। तो इस लेक्चर का जो सीरीज है जो स्टार्ट किया जा रहा है यहाँ पर जो है, इसका सोर्स कहाँ से लिया गया है, तो इसका सोर्स दो है, आपको बता दिया मैं। एक तो जो HR PUBLICATION का बुक है और दूसरा जो ओरिजिनल जो किताब है इस अधिनियम का, जिसमें विभिन्न प्रकार के अवधारणाएं कॉन्सेप्ट दिए गए हैं, एग्जाम्पल के साथ डिसीजन का जो अलग अलग मुद्दे आए हैं, केस आए हैं, उस पर क्या क्या डिसीजन रहा है हाई कोर्ट का या सुप्रीम कोर्ट का, इन सभी बातों का समावेश इस अधिनियम में किया गया है। तो इन दोनों की कह सकते हैं HR PUBLICATION और जो बेयर एक्ट का ओरिजिनल बुक है, इन दोनों के समावेश से आज की क्लास में यहाँ पर आगे बढ़ाने का कोशिश हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो किसी प्रकार का आपको डाउट रहेगा, किसी प्रकार का आपको दिक्कत जाएगा तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में आकर बिल्कुल पूछिएगा। तो इस सेशन में क्या क्या बात करने वाले हैं, तो मेनली बात करेंगे आज जो है कि छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड, जिसके लिए आप एग्जाम फॉर्म भर रहे हैं, आखिर उस बोर्ड का गठन कैसे होता है, गठन कौन करता है, ठीक है, इसके सदस्य कौन कौन होते हैं, इसकी संरचना क्या होती है, बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है, इनके कर्तव्य क्या है, इनकी शक्तियां क्या है, सरकार को किन मामलों में सलाह देते हैं, इन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। और इस लेक्चर को आप देख लिए हैं तो आप मान के चलिए आपका दो नंबर फिक्स है इस सेक्शन, दो से क्या दो से चार नंबर हो सकता है, छह नंबर तक भी प्रश्न इस अकेले टॉपिक से आपको पूछा जा सकता है। तो आइए बिना किसी देर के आज के इस सेशन को शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हमारा टॉपिक का नाम ही क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड।
तो ये ध्यान रखना है इस लेक्चर में जो जो बातें आप स्क्रीन पर देखेंगे सारा का सारा हमने बेयर एक्ट से और दूसरे इस किताब से यहाँ पर लिए हैं। तो आप चाहे बेयर एक्ट उठा के दीजिए, देख लीजिए जो आप पीडीएफ डाउनलोड किए होंगे उस वाले पार्ट को, या फिर जो इस ऐसा मोटी किताब लिए उसको देख लीजिए, या इस अधिनियम में आप देख लेंगे जहां जहां पे आवश्यकता पड़ा है, जहां शब्दों करने की आवश्यकता नहीं था, हमने वैसे वहां पर उसको शामिल यहाँ पर किए हैं। तो क्या बोला जा रहा है, तो कहा सबसे पहला सवाल ये छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड का गठन जो है इस अधिनियम के कौन से धारा में, इस अधिनियम के कौन से धारा में इसके गठन की बात किया गया है। तो ये धारा नंबर को आप भूलना नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कितना ध्यान रखना, धारा नंबर कौन सा है, चालीस नंबर का धारा है, जहां पर इस बोर्ड के, यानी कौन सा बोर्ड का, छत्तीसगढ़ कृषि विपणन बोर्ड के गठन की यानी स्थापना करने की बात यहां पर करता है। कौन सा धारा नंबर है, चालीस। तो भैया ध्यान रखना, अधिनियम में बहुत सारे क्या है, धाराएं हैं, लेकिन सारे धाराओं को याद कोई रख नहीं सकता है। स्पेसिफाइड जो धाराएं आएंगे आपके सामने जो है, जो स्पेसिफाइड बताएंगे कि कौन से धारा विशेष में किसी गठन का, आयोग का, स्थापना का या समिति के गठन, गठन की बात किया गया है, उनको आपको ध्यान रखना है, मैंडेटरी है। तो धारा नंबर 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें बात किया गया है छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना की बात किया गया है। तो पहली बात होता है ध्यान रखना, 40 नंबर को याद रखना है। दूसरी बात भैया, गठन इस स्थापना कौन करेगा, तो राज्य सरकार अधिसूचना के द्वारा इसके ऑफिशियल क्या होगा, इसके लिए अधिसूचना निकाला जाएगा। तो पहला सवाल तो ये कौन से धारा में, 40 नंबर में कौन गठन करेगा, राज्य सरकार करेगा। तरीका क्या होगा, अधिसूचना जारी करेगा। तो तीन सवाल पहले लाइन में, ठीक है। तो फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं यहाँ पे, पहला सवाल क्या आ रहा है यहाँ पर, तो नंबर वन सवाल नंबर जो पहला यहाँ पे आ रहा है ध्यान रखना वो ये है कि भाई गठन कौन करेगा, राज्य सरकार। ये पहला नंबर हो गया, पहला तो आप इसको ले लीजिए, धारा नंबर 40 फर्स्ट सवाल। सेकंड सवाल क्या है, कौन गठन करेगा, राज्य सरकार। तीसरा सवाल क्या होगा, अधिसूचना द्वारा। ये है तीसरा नंबर का सवाल है, उसमें लिखा रहेगा अधिसूचना द्वारा क्या है, इस समय नियत करे छत्तीसगढ़ राज्य के लिए एक बोर्ड स्थापित किया जाएगा जो छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड कहलाएगा। तो भाई ध्यान रखना यहाँ पर है जो है कि जब अधिनियम से जब बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, लगभग तीस बत्तीस क्वेश्चन अगर हम देखें जो है केवल इसके यहाँ से रहे, इस अधिनियम विशेष से इस, इस एग्जाम में आने वाला है, तो आपको समझ जाना चाहिए भैया कि क्या है मामला, बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही ज्यादा क्या है, हमको बारीकी से इस अधिनियम को पढ़ना यहाँ पर रहेगा जो है। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, चालीस नंबर धारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें इस अधिनियम के अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड के गठन की बात करता है। दूसरा, गठन कौन करेगा, स्थापना कौन करेगा, राज्य सरकार। तीसरा, अधिसूचना जारी करके। ऑप्शन क्या रहेगा, तो अधिसूचना वहां पे आपके ऑप्शन में रहेगा ध्यान रखना कि अधिसूचना जारी करके रहेगा जो है, अधिसूचना जारी करके, विधि के अनुकूलन आदेश, ऐसे अलग अलग वर्ड रहेंगे। अधिसूचना जारी करके या राजपत्र वर्ड डाल देगा, या फिर कह सकता है आपको जो है विधि के अनुकूलन आदेश लिख देगा, इनमें से कोई नहीं लिख देगा। तो आपको ध्यान रखना जो ऑफिशियल इस अधिनियम के तहत कही गई है उस शब्द को आपको ध्यान यहाँ पे रखना है। तो तीन बातें हो गई। फिर ये कैसा बोर्ड होगा? तो एक निगमित निकाय होगा भाई, एक प्रॉपर एक जो है क्या है, एक कह सकते हैं गवर्नमेंट का एक रेगुलर क्या होगा, बॉडी होगा, ध्यान रखना, निगमित निकाय यहाँ पर होगा और इसका शाश्वत उत्तराधिकारी होगा। अब एक शब्द आपने बहुत सारा देखे होंगे, ये जो वर्ड है आपने बहुत बार इसको आपने नोटिस किए होंगे, इनका मतलब होता क्या है, शाश्वत उत्तराधिकारी होगा, यानी कि ये जो बोर्ड आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड या मंडी बोर्ड कहते हैं इसको, जो है Raipur में जिसका हेडक्वार्टर स्थित है या यहाँ पर संचालित हो रही है, तो ये बोर्ड होगा, ध्यान रखना, उसको चलाने के लिए क्या होंगे, इसके अध्यक्ष होंगे, इसके सदस्य यहाँ पर होंगे। फिर इस ये जो बोर्ड है ध्यान रखना, इसका सामान्य मुद्रा होगा। भाई वहां पर कोई काम होगा, कोई डिसीजन लिया जाएगा, तो उस डिसीजन को लेने के बाद क्या है, उसको उस मंडी बोर्ड का जो सील लगा रहेगा, सील बना होगा, उस वक्त क्या है, उसमें अंकित वहां पर किया जाएगा, उसमें थप्पा वहां पर लगाया जाएगा, तो क्या सामान्य मुद्रा होगी। और वह अपने निगमित नाम से, जो नाम से बनाया गया उस नाम से वाद चला सकता है। यानी कोई केस मान लो आता है, आप स्वयं इस संगठन के बारे में, संगठन के साथ क्या करते हैं, कोई वाद चलाते हैं, कोई केस करते हैं, तो जो इस नाम है उसी नाम से क्या करते हैं, केस यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। या फिर ये जो बोर्ड है, सामने वाले किसी व्यक्ति जो क्या करता है, इस अधिनियम के तहत क्या है, किसी लॉ का किसी सेक्शन का उल्लंघन करता है, तो ये अपने नाम, इसी नाम से क्या कर सकता है, ये केस सामने वाले व्यक्ति के ऊपर कर सकते, कर सकता है। तो ये बात आपको ध्यान यहाँ पे रखना है। फिर बोला गया है तथा उसके नाम से उसके विरुद्ध क्या है, वाद चलाया जा सकता है, या चलाया जा सकेगा। वह किसी भी, वह किसी भी संपत्ति को अर्जित करने, धारण करने, पट्टे पर देने, बेचने, अन्यथा अंतरित करने के लिए तथा संविदा करने के लिए इस अधिनियम के प्रयोजनों के लिए, ठीक है, क्या कर सकते हैं, आवश्यक समस्त बातें करने क्या है, सक्षम इसे होगा जो है। तो जितना है वर्ड आया ध्यान रखना। पहला कैसा पूछ सकता है, छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड के बारे में सत्य कथन है, तो पहला निगमित निकाय होगा। दूसरा शाश्वत उत्तराधिकारी होंगे भाई, जो उस बोर्ड के मेंबर होंगे। भाई आज एक बार ऐसा नहीं होगा, ध्यान रखना, एक बार अध्यक्ष सदस्य बन गए हैं तो अगले बार अध्यक्ष सदस्य नहीं बनेंगे, ऐसी बात नहीं होगा कि जब भाई उसे रिटायरमेंट हो गया, पदोन्नत, जब उसका कार्यकाल पूरा हो जाएगा तो नए मेंबर वहां पर आएंगे, ठीक। फिर उसकी एक मुद्रा होगा, एक मुद्रा इसको सील लगाया जाएगा, ठीक है। फिर उसके नाम से कर सकते हैं आप, आप स्वयं कह सकते हैं, वाद कर सकते हैं, केस कर सकते हैं, या फिर ये किसी इस, इस लॉ के अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति विशेष ने इस अधिनियम को क्या किया है, उल्लंघन किया है, तो ये जो बोर्ड है अपने नाम से सकता है, केस सामने वाले व्यक्ति पर जो है कर सकता है। फिर बोला जाता है रखना है कि इनको अलग अलग प्रकार के अधिकार हो, जैसे संपत्ति को अर्जित करने का है, धारण करने का है, पट्टे पर देने का है, बेचने का है, ठीक। तो इन सारे मामलों जैसे संविदा करने का है, तो ये सारे प्रयोजन के लिए क्या कर सकता है, समस्त आवश्यक बातें करने के लिए क्या होगा, सक्षम होगा, ध्यान रखना है। तो इन सारे कामों को आपको ध्यान रखना है, क्या क्या इस अधिकारिता होगा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, पूरे अधिनियम का आपको जानकर जानकारी होना चाहिए कि हमने इस पूरे अधिनियम में यही टॉपिक को लेक्चर शामिल किए हैं। जब तक उस बोर्ड को हम जानेंगे नहीं कि भाई बोर्ड है क्या, बोर्ड में कौन मेंबर होते हैं, कैसे काम करता है, तो बाकी प्रावधानों को हम समझ यहाँ पर नहीं पाएंगे। इसलिए हमने लेक्चर टू में सीधा सीधा कहां पर आ गए हैं, लेक्चर चालीस हमने स्टार्ट किए हैं। इसके बाद जब बोर्ड कंप्लीट हो जाएगा तब हम अध्याय वार इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं बोर्ड के बारे में, यहाँ बात यहाँ पर कर रहे हैं।
अब आते हैं जी नेक्स्ट आता है यहाँ पर जो है कि धारा नंबर चालीस का में क्या बात किया गया है तो राज्य सरकार की निर्देश देने की शक्ति उल्लेख किया गया धारा नंबर चालीस क में, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान रखना है, आपको दो तीन बातें ध्यान रखना है। नंबर एक कि भैया जो बोर्ड है, जो मंडी बोर्ड है, उसके संबंधित जो भी धाराएँ हैं स्पेसिफाइड है, उनको तो आपको सिलसिलेवार तरीके से याद रखना है, पहली बात। दूसरी बात जो है, उस धारा विशेष से क्वेश्चन निकालना है, क्वेश्चन बनाना है कि क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, और ये अगर आप सीख जाते हैं तो डेफिनेटली आपका एग्जाम में जो पूछने वाले प्रश्न होंगे दूसरे तुलना में आप वहाँ पर जो साठ से पैंसठ परसेंट के बाद सत्तर परसेंट भी आप आसानी से वहाँ बना पाएँगे। और आप चीजों को बार बार उसको रिपीट कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर रहे हैं, तो आप अस्सी से नब्बे परसेंट भी जा सकते हैं। किसी व्यक्ति सौ परसेंट जा सकता है, ऐसा कहना उचित नहीं होगा, तार्किक नहीं होगा। लॉ से रिलेटेड क्वेश्चन होता है, उसे बहुत बारीकी से पढ़ना होता है, प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी यहाँ पर होती है। तो पहला आते हैं धारा नंबर चालीस का बात करते हैं। यहाँ पर क्या है, राज्य सरकार की निर्देश देने सकती हो तो, तो किनको निर्देश देगा, तो मंडी को देगा। मंडी जो बोर्ड होगा उसको कुछ गाइडलाइन, यहाँ पे क्या है, गाइडलाइंस दे सकता है, डायरेक्शन दे सकता है, जिसको फॉलो करना हो किसको, कृषि उपज मंडी बोर्ड को यहाँ फॉलो करना यहाँ पर पड़ेगा। तो क्या बात कहा गया है, राज्य सरकार निर्देश कौन देगा, राज्य सरकार दे, किसको देगा, बोर्ड तथा मंडी समितियों को निर्देश दे सके। किसको दे सकता है, बोर्ड को भी दे सकता है, और मंडी जो समिति बनेंगे उनको भी यहाँ पे डायरेक्शन यहाँ पर दे सकता है। बोर्ड तथा मंडी समितियाँ राज्य सरकार द्वारा जारी किए गए निर्देशों का क्या करेंगे, अनुपालन करने के लिए आबद्ध होंगे, ठीक है, क्या होंगे, लाइबल होंगे, आबद्ध होंगे, बॉन्ड कहना चाहिए आपको जो है, इनके बातों को आप क्या है, मंडी भी और जिस मंडी समिति बनेंगे, इन दोनों ही जो संगठन बन रहे हैं उनको फॉलो करना पड़ेगा, राज्य सरकार के डायरेक्शन फॉलो यहाँ पर करना पड़ेगा। तो ये बात करता है कौन, धारा नंबर चालीस का कहता है। फिर धारा इकचालीस में क्या कहा गया है, तो भाई ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग यहाँ पर ध्यान रखेंगे, बहुत ही ज्यादा क्या है कंफ्यूजिंग यहाँ पर है क्या कि भाई हम मंडी जो बोर्ड है, ठीक है, उसके स्थापना हम चालीस मिलेंगे कि इकचालीस मिलेंगे, ये बहुत ज्यादा सवाल यहाँ से डिबेटिंग पूछा जाता है, विवादित क्वेश्चन रहता है, ध्यान रखना। तो वहाँ पर ध्यान रखना क्या है, मंडी बोर्ड की स्थापना की बात किया गया है, और इकचालीस में मंडी बोर्ड के क्या है, गठन के साथ क्या है कि उसकी संरचना दोनों को बताया गया। हम कहां पर इकचालीस नंबर बताया गया, धारा नंबर इकतालीस में बताया गया, सेक्शन इकतालीस में हमें ये बात यहाँ पे कहा गई है, बोर्ड गठन और उसकी संरचना दोनों बात मिलता है इकतालीस में मिलता है। तो ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे, ऑप्शन में क्या रहेगा उस हिसाब से आंसर लेना है। सवाल स्थापना पूछा गया है या फिर बोर्ड के गठन और उसकी संरचना पूछा गया है, उसके हिसाब से आंसर यहाँ पर बदल जाएगा। बहुत ही बारीकी से चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण पोस्ट है, ठीक। और अगर किसी चीज को अगर आप थोड़ा सा बारीकी से देखेंगे, बहुत अंदर नहीं जाकर और ऊपरी तौर पर भी समझने की कोशिश करेंगे तो आपका अच्छा आंसर यहाँ पर, सही आंसर यहाँ पर लेने में सहूलियत आपको होगी। तो धारा नंबर इकचालीस क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, तो धारा इकचालीस बोल रहा है बोर्ड गठन व उसकी संरचना। संरचना का मतलब उस बोर्ड में कौन कौन मेंबर होंगे, सदस्य कौन कौन होंगे, इनकी बात कर रहा है धारा नंबर इकचालीस यहाँ पर कर रहा है। तो बोर्ड की गठन और उसकी संरचना। तो आगे देखिए लिखा है, राज्य सरकार बोर्ड का गठन करेगी, बोर्ड में अध्यक्ष तथा निम्नलिखित सदस्य होंगे। तो कौन कौन सदस्य होंगे, तो पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनको आपको ध्यान रखना है, नोटिस करना है, वो क्वेश्चन नंबर है, ध्यान रखना है कि भाई इस बोर्ड का अध्यक्ष कौन होगा। ठीक है, बोर्ड का किसका, छत्तीसगढ़ कृषि उपज मंडी बोर्ड है, इसका अध्यक्ष कौन होगा, ध्यान रखना। तो कृषि जो भी, जो भी तत्कालीन मंत्री रहे, कृषि मंत्री रहेगा, जो भी तत्कालीन कृषि मंत्री रहेगा उसे बोर्ड का अध्यक्ष यहाँ बनाया जाएगा। जैसे वर्तमान में ताम्रध्वज साहू जी क्या है, अभी इस बोर्ड क्या है अध्यक्ष हैं, जो हमारे छत्तीसगढ़ क्या है कृषि मंत्री हैं, जो पदेन अध्यक्ष कहलाएँगे क्या है, मंडी बोर्ड क्या है पदेन अध्यक्ष यहाँ पर कहलाएँगे। इसके अलावा अलग अलग जो विभाग के सचिव स्तर के अधिकारी होते हैं, प्रबंध संचालक के स्तर के अधिकारी होते हैं, उनको मेंबर यहाँ पर बनाया जाता है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो अध्यक्ष है, उनको आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। जो सरकार वर्तमान जो छत्तीसगढ़ सरकार का जो कृषि मंत्री होगा वही कृषि उपज मंडी बोर्ड क्या होगा, अध्यक्ष बनाया जाएगा। तो कृषि मंत्री के साथ साथ इस बोर्ड का पदेन अध्यक्ष भी यहाँ पर रहेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल, तीन से चार बार भी इसको स्टार बकायदा लगा दीजिए, ठीक है। उसके बाद सदस्य में कौन कौन होंगे, तो यहाँ पर सदस्य में से आप ऊपरी तौर पर देख लीजिएगा, ध्यान रखना। जैसे कि एक सदस्य होगा मुख्य सचिव, तो जो हमारा चीफ सेक्रेटरी वो हो सकता है, या फिर जो छत्तीसगढ़ कृषि विभाग है, कृषि विभाग के सचिव यहाँ पर क्या है, इसके एक मेंबर रहेगा। फिर आता है एक पंजीयक होगा, कौन सा पंजीयक, जो सरकारी जो संस्थाएँ हैं, कोऑपरेटिव जो इंस्टीट्यूशन है, उसके पंजीयक रहेगा। फिर प्रबंध संचालक होगा किसका, तो छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी विपणन संघ मर्यादित क्या होगा, एक प्रबंध संचालक भी इसके मेंबर होंगे। इसके अलावा संचालक कृषि जो विभाग है उसका रहेगा। फिर सचिव होगा कौन सा, वित्त विभाग का सचिव भी इसके एक मेंबर यहाँ पर रहेगा। तो ये ध्यान रखना है आपको जो है, ये जो इस धारा नंबर इकचालीस में जो बताया गया है उसकी संरचना में ये सारे आएँगे। इसके अलावा छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा नाम निर्देशित व्यक्ति भी जैसे विधायक लोग हो सकते हैं। इन सब के अलावा जो विधायक लोग हैं, विधायक में तीन विधायक रहेंगे, उनमें से एक महिला क्या होगी, उसमें शामिल, एक महिला विधायक उसमें शामिल होगी। तो अन्य मेंबर को क्या है, राज्य सरकार यहाँ पर जो है नाम निर्देशित कर सकती है। तो फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कौन कौन नाम आया यहाँ पर, तो नाम यहाँ पे आया भी पहला अध्यक्ष को भूलना नहीं है, जो राज्य सरकार का कृषि मंत्री होगा वही इसका पदेन अध्यक्ष इस बोर्ड का बनाया जाएगा पहला। दूसरा मुख्य सचिव हो सकता है या सचिव हो सकता है किसका, छत्तीसगढ़ कृषि विभाग का हो सकता है। पंजीयक सहकारी संस्थाएँ का प्रबंध संचालक होगा किसका, तो विपणन जो संघ है उसका होगा, संचालक किसका होगा कृषि विभाग का, और सचिव होगा वित्त विभाग का, यहाँ पर सचिव यहाँ पर मेंबर यहाँ पर रहेगा। इन सब के अलावा इन सब के अलावा बोर्ड में, इस बोर्ड में राज्य सरकार द्वारा नाम निर्दिष्ट सदस्य भी इसमें शामिल होंगे, यानी जिनका नाम यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट सजेस्ट करेगा वो भी इसके मेंबर में शामिल रहेंगे। तो कौन कौन मेंबर रहेंगे, तो यहाँ पर सवाल आता है, ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यही है कि भैया ध्यान रखना, राज्य विधानसभा के कितने, तीन सदस्य, राज्य विधानसभा के तीन सदस्य मतलब क्या है, तीन विधायक इसके मेंबर रहेंगे, जिनमें से कम से कम, जिनमें से कम से कम एक क्या होना चाहिए, महिला विधायक होना चाहिए, ठीक है।
और जो विधानसभा अध्यक्ष के परामर्श से नाम निर्दिष्ट किए गए हों तो उन तीन में से भैया ध्यान रखना एक महिला होगी जिनका क्या है, जो उस विधानसभा अध्यक्ष होंगे, उनके द्वारा नाम निर्दिष्ट होना चाहिए। किसके बारे में? उस महिला के बारे में बात यहाँ पर कही जा रही है। ठीक, उसके बाद मंडी समितियों के, अब बात करें मंडी जो कमेटी होगा उनकी बात कर रहे हैं तो मंडी समितियों के तीन अध्यक्ष जिनमें से कम से कम एक क्या हो, महिला हो, राज्य के भीतर किसी भी मंडी समिति में अनुज्ञप्ति धारण करने वाले व्यापारियों के दो प्रतिनिधि। तुम क्या क्या है, देखो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान रखना। रिपीट करना भैया, तीन विधायक आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं? तीन विधायक आ रहे हैं, ठीक, पहला, तीन में से क्या बोला जा रहा है? तीन में से बोला जा रहा है भैया, एक क्या होना चाहिए? महिला होना चाहिए। तो ये मैं लगाता हूँ, तीन सदस्य का कौन है? विधायक। उसके बाद क्या रहा है? मंडी समितियों के, मंडी समितियों क्या है? इनमें भी क्या है? तीन आ रहे हैं अध्यक्ष। मंडी समितियों के कितने? तीन अध्यक्ष, जिनमें से एक क्या होना चाहिए? महिला होना चाहिए। फिर राज्य के भीतर किसी मंडी समिति के जो अनुज्ञप्तियाँ जिनके पास लाइसेंस धारण करने वाले व्यापारियों के कितने? दो प्रतिनिधि, कितने? दो प्रतिनिधि यहाँ पर शामिल होना चाहिए। तो पहला जो खंड ध्यान रखना, वहाँ बताया जा रहा है पहला कि कितने विधायक होंगे? तीन में से एक महिला होना चाहिए। दूसरा बताया जा रहा है कि जो मंडी समिति के तीन अध्यक्ष में से एक क्या होना चाहिए? महिला होना चाहिए। तीन अध्यक्ष शामिल तो रहेंगे रहेंगे, लेकिन एक क्या महिला होना चाहिए। फिर जो अनुज्ञप्ति जिस पास लाइसेंस धारी क्या है, जो व्यापारी हैं, उनके दो प्रतिनिधि शामिल होंगे। इसके अलावा जो छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी विपणन संघ है, यह छत्तीसगढ़ वस्तु व्यापार निगम का अध्यक्ष जो है, अध्यक्ष या प्रबंध निदेशक क्या होगा, इसके मेंबर होगा। और कृषि उपज के विपणन के क्षेत्र में दो जो एक्सपर्ट होंगे, टू मेंबर जो एक्सपर्ट होंगे इसका कृषि उपज से जुड़े हुए, मार्केटिंग से जुड़े हुए, ध्यान रखना, उन मेंबर को यहाँ पर शामिल किया जाएगा जो है। तो तीन विधायक है, तीन मंडी अध्यक्ष है, दो अनुज्ञप्तिधारी क्या है, व्यापारी हैं, और एक क्या प्रबंध निदेशक या अध्यक्ष इसका सहकारी विपणन संघ है, और दो एक्सपर्ट। तो इन सारे लोगों से मिलकर बनता है हमारा मंडी बोर्ड के क्या है, संरचना बनता है, जो कि धारा नंबर किसमें, इकचालीस में, धारा नंबर किसमें, इकचालीस में ये बातें हमको देखने के यहाँ पर मिलता है। मैं फिर से आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर देख लीजिए एक बार फिर से। तो क्या देख रहे हैं आप, धारा नंबर इकचालीस देख रहे हैं, बोर्ड के गठन और उसकी संरचना की बात की धारा नंबर इकचालीस में। फिर हमने यहाँ बात की जो है कौन कौन इसके मेंबर होते हैं, ध्यान रखना। तो इतना अंदर जाके बिल्कुल पूछा जा सकता है सवाल जो है, खासकर विधायकों में से कितने विधायक शामिल होंगे, और स्पेसिफिक पूछा जाए तो विधायक, तीन विधायकों में से कितने कितने महिला होना चाहिए, तो एक उसमें महिला होना चाहिए। मंडी समितियों कितने अध्यक्ष, तीन अध्यक्ष होंगे, उनमें से एक क्या है, महिला होना चाहिए जो है। फिर क्या है, व्यापारियों के जो ग्रुप होंगे, ठीक है, तो अनुज्ञप्ति धारण करना जिस पर लाइसेंस धारी क्या है, व्यापारी है, उनके कितने, दो प्रतिनिधि शामिल होना चाहिए। फिर आता है भैया सहकारी विपणन संघ है या वस्तु व्यापार निगम क्या है, अध्यक्ष या प्रबंध निदेशक शामिल होना चाहिए, या फिर कृषि उपज के बारे में, कृषि उपज के विपणन के बारे में जो दो एक्सपर्ट होते हैं, ये डायरेक्ट सवाल यहाँ पूछे जाएँगे। क्या सवाल पूछा जाएगा, पूछा जाएगा कि भाई इस बोर्ड में कितने कृषि उपज से जुड़े विशेषज्ञों को मेंबर बनाया जाता है, सदस्य बनाया जाता है तो एक, दो, तीन, चार ऐसे ऑप्शन रहे आपको लेना है, दो लेना है। मंडी समितियों कितने मेंबर को इसमें सदस्य बनाया जाता है तो तीन को लेना है, ठीक है। विधानसभा कितने मेंबर को? तीन को लेना है। तीन तीन में से कितने महिला? एक एक महिला। क्लियर है? आगे बढ़े तो इतनी बातें आपको ध्यान रखना है। फिर टॉपिक आता है भाई, ये बोर्ड के उपाध्यक्ष का नाम निर्देशन। अब जो बोर्ड का जो अध्यक्ष होगा तो अध्यक्ष का नाम निर्देशन कैसे किया जाएगा? सॉरी, उपाध्यक्ष का। तो भाई बोर्ड के उपाध्यक्ष का नाम निर्देशन मतलब होता है कि भाई जो यहाँ पर है, ठीक, उपाध्यक्ष है तो यहाँ पर ध्यान रखना जो कौन होंगे अध्यक्ष, इस बोर्ड का अध्यक्ष कौन होगा? कृषि मंत्री होगा। तो मंत्री जो कृषि विभाग छत्तीसगढ़ का क्या है, भारत साधक हो, बोर्ड का उसका क्या है, अध्यक्ष होगा, तथा बोर्ड के उपाध्यक्ष का नाम निर्देशन उपधारा एक में निर्दिष्ट किए गए पदेन सदस्यों से भिन्न सदस्यों में से राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा। यानी कहने का मतलब यह है, कहने का मतलब यह है कि राज्य सरकार क्या कर रहा है, अध्यक्ष तय कर रहा है। कैसे तय कर रहा है? जो कृषि मंत्री होगा वही बोर्ड क्या होगा, अध्यक्ष होगा। इसके अलावा जो उपाध्यक्ष किनको बनाया जाएगा, तो ये जितने मेंबर अभी आपने सुने हैं, जितने मेंबर आपने पहला खंड में सुने और दूसरे खंड में सुने हैं, इनसे भिन्न किसी व्यक्ति क्या बनाएँगे, उपाध्यक्ष बनाएगा। उपाध्यक्ष कौन बनाएगा, सवाल यहाँ से आएगा। सवाल यहाँ पूछा रहा है कि उपाध्यक्ष कौन बनाएगा, तो राज्य सरकार द्वारा। तो अध्यक्ष और बाकी जो मेंबर हैं, सदस्य हैं, वो क्या है, राज्य सरकार द्वारा ऐसा किया जाएगा, ध्यान रखना। तो यहाँ पर बात आती है कि जितने मेंबर आप देख रहे हैं इनसे अलग किसी व्यक्ति हम क्या बनाएँगे, इस बोर्ड के उपाध्यक्ष यहाँ पर बनाया जाएगा। ठीक, फिर अगर अध्यक्ष के पद की आकस्मिक रिक्ति हो गई, भाई मान लीजिए क्या हो गया, अध्यक्ष व्यक्ति है जो अध्यक्ष भाई बना है, मतलब अध्यक्ष मतलब कृषि मंत्री है, किसी कारणवश क्या है, बैठक उपस्थित नहीं हो पा रहा है, डिसीजन लेने में दिक्कत जा रहा है, तो ऐसे ये क्या हो सकता है भाई कि स्वास्थ्य खराब हो गया, या हो सकता है डेथ हो गया, कोई एक्सीडेंटल केस हो गया, तो ऐसे स्थिति में क्या हो गया, पद अध्यक्ष के पद की आकस्मिक रिक्ति पर क्या व्यवस्था होगी, ये भी हमको जानकारी मिलता है। तो यदि अध्यक्ष पद में कोई आकस्मिक क्या है, रिक्ति हो जाती है, तो राज्य सरकार उसके लिए अंतरिम अंतरिम अध्यक्ष की व्यवस्था यहाँ पर करेगा। तत्कालीन जो आवश्यकता है उस आवश्यकता को पूरा करने के लिए वहाँ पे अध्यक्ष की वहाँ पर पूर्ति यहाँ पर राज्य सरकार द्वारा की जाएगी। तो ये भी सवाल है, अध्यक्ष की आकस्मिक रिक्ति पर अंतरिम अध्यक्ष व्यवस्था कौन करेगा, राज्य सरकार करेगा। ठीक, सवाल समझ आ रहा है। तो यहाँ पर कई टाइप के सवाल पूछे जा सकते हैं, ध्यान रखना। सिंगल सिंगल सवाल, कितने विधायक होंगे, कितने समिति अध्यक्ष होंगे, उनमें कितने महिला होंगे, कितने विशेषज्ञ होंगे, ठीक, किनके प्रबंध निदेशक या अध्यक्ष में मेंबर होता है, ये सारे आपके सवाल यहाँ देखने को मिलेगा। अध्यक्ष कौन होगा, कृषि मंत्री होगा। उपाध्यक्ष कौन तय करेगा, राज्य सरकार तय करेगा। किनमें से होगा, जो पहले से मेंबर है उनसे भिन्न व्यक्ति क्या बनाएँगे, उपाध्यक्ष बनाएँगे। अध्यक्ष की अनुपस्थिति में कौन, कौन काम करेगा, अध्यक्ष की अनुपस्थिति में अंतरिम अध्यक्ष बनाया जाएगा। किनके द्वारा बनाया जाएगा, राज्य सरकार द्वारा बनाया जाएगा। ये सारे सारे क्या है, आपके सवाल है जिनको आपको ध्यान यहाँ पर रखना है।
अब आते हैं कि उपाध्यक्ष तथा सदस्यों की पदावधि कितना होगा, कितना कार्यकाल होगा, कितने साल तक काम करेंगे। तो तीन साल तक काम करेंगे, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसको तो भाई आप भी यहाँ पर टिक लगा लीजिए कि हम इसको इसको क्या करना है, याद हमें रखना है, इसको भूलना नहीं है। तो कितने साल तक कार्यकाल रहेगा, तो इनकी जो कार्यकाल होगा वो तीन वर्ष तक के लिए होगा, तीन वर्ष तक अपने पद पर बने रहेंगे। ठीक, अब आते हुए ध्यान रखना है बात क्या आदर है कि बोर्ड के किसी सदस्य की पदावधि समाप्त हो जाएगी यदि वह उस पद पर नहीं रहता है जिसके आधार पर वह नाम निर्देशित किया गया है। तो भाई तीन साल तो क्या हुआ है, जिस तारीख से, जिस तारीख से क्या हुआ उसका नाम निर्देशन की तारीख से तीन वर्ष तक क्या होगा, वो उस बोर्ड का मेंबर रहेगा। लेकिन नाम निर्देशन के बाद भी क्या करता है, अगर उस पद पर नहीं रहता है, पद पर काम नहीं करता है, पद पर नहीं आ रहा है, तो उस परिस्थिति में भी क्या होगा, उसकी पदावधि को समाप्त हो जाएगी। इस बात को भी ध्यान आपको रखना है। तो फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, जो उपाध्यक्ष है और अन्य मेंबर हैं ये कितने साल तक पद पर रहेंगे, तो तीन साल तक अपने पद पर बने रहेंगे। पहली बात। दूसरी बात, नाम निर्देशन की तारीख से ना, जिस दिन को उसको नाम निर्देशित हो रहा है भाई कि ये मेंबर इसके अध्यक्ष होंगे, तो उस तारीख से तीन साल तक। लेकिन नाम निर्देशित हो गया, नाम प्रकाशित भी हो गया, लेकिन पद पर काम नहीं कर रहा है, तो उस परिस्थिति में भी क्या माना जाएगा, तो उसकी पदावधि को समाप्त हो जाएगी, ऐसा माना जाएगा जो है। फिर बोला जा रहा है पद से हटाने के लिए राज्य सरकार के पास क्या होगी, सख्ती यहां पर होगी भैया, ध्यान रखना। अगर मान लीजिए किसी कारण से लगता है, राज्य सरकार को लगता है भाई कोई सदस्य है जो उसके अयोग्य है या बोर्ड की जो लक्ष्य उद्देश्य उसके अनुरूप काम नहीं कर रहा है, तो उस परिस्थिति में राज्य सरकार के पास पावर होगा, शक्ति होगा कि वह पद से हटाने के काम यहाँ पर करा सकता है। जैसे कि यदि वह उचित समझे, कौन उचित समझेगा, राज्य सरकार उचित समझेगा। बोर्ड के किसी भी सदस्य को उसकी पदावधि के अवसान, अवसान तो समाप्ति, तीन साल का पद है, तीन साल पूरा होने से पहले ही क्या कर सकता है, पूर्व हटा सकेगी, किंतु ऐसा करके पूर्व, ऐसा करने के पूर्व, ऐसा करने के पूर्व वह हटाए जाने के विरुद्ध उसे कारण दर्शाने के लिए युक्ति युक्त अवसर यहां पर देगा। जो भी उपाध्यक्ष है, मेंबर हैं, उनको पद से राज्य सरकार हटा सकती है तीन साल पूरा होने के पहले, लेकिन हटाने के पहले उसको जो है राज्य सरकार के समक्ष अपनी जो है क्या है, अपने युक्ति युक्त अवसर यानी आंसर देने का, उत्तर देने का जो है सवाल जवाब करने उसको अवसर यहाँ पर देगा, किन कारणों से हटाया जा रहा है। ठीक, तो ये एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर हमको देखने को मिलती है। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट, आइए यहाँ पर जो है धारा नंबर बयालीस क में बोला गया है कि उपाध्यक्ष तथा सदस्य द्वारा पद त्याग। तो भाई ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है भाई कि पद त्याग जो है किनको कहकर दिया जाएगा। भाई राज्य सरकार तो नियुक्त कर रहा है, तो राज्य सरकार को क्या हम वहां पर संबोधित करेंगे या फिर गवर्नर करेंगे या विधानसभा का जो अध्यक्ष हो उसको हम संबोधित करते हुए पद त्याग करेंगे। तो ये मेजर सवाल आपके ऑप्शन में देखने को मिलेगा कि जो उपाध्यक्ष होगा और सदस्य होंगे इनका पद त्याग जो है किनको संबोधित करते हुए लिखित लेटर के माध्यम से दिया जाएगा। तो ध्यान रखना जो मैं अभी बताया उनमें से कोई नहीं। क्या आएगा तो फिर? तो यहाँ पर आता है जो सचिव होगा तो छत्तीसगढ़ शासन में जो सेक्रेटरी है, सचिव है, और कौन से विभाग का? तो ध्यान रखना है कृषि विभाग का। मुख्य सचिव बात नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखना है कृषि विभाग का जो सचिव होगा, उसको संबोधित लेटर के माध्यम से वो अपना पद त्याग, ठीक है उपाध्यक्ष तथा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देंगे? सचिव को देंगे। और सचिव कौन सा है? कृषि विभाग का सचिव यहाँ पर होगा। तो ये मेजर सवाल आपको पूछा जाएगा, सचिव, मुख्य सचिव सचिव कृषि विभाग ऐसे ऑप्शन रहेंगे तो कृषि विभाग वाला सचिव आंसर यहाँ पर लेना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। इसमें बोला, शुरुआत में बोला मैं, इस टॉपिक से चार से पाँच क्वेश्चन भी बन सकते हैं और मिनिमम दो क्वेश्चन तो यहाँ से पक गए हैं, इसमें फिक्स है, इसमें कोई डाउट नहीं रखना आपको जो है। फिर यदि त्याग पत्र देने वाला कोई भी व्यक्ति ऐसे त्याग पत्र तारीख से, अब ये सवाल नंबर टू है, देखा नेक्स्ट सवाल बन रहा है तो त्याग पत्र की तारीख से पूरे पंद्रह दिन की कालावधि के भीतर अपना त्याग पत्र लिखित में वापस न ले तो उस दशा में पद को रिक्त हो जाएगा। तो भाई आपने क्या दे दिए हैं? त्याग पत्र दे दिए हैं। और पंद्रह दिन क्या हो गया? पंद्रह दिन की कालावधि के भीतर अपना त्याग पत्र लिखित में वापस नहीं लिया तो वह उस दिन से क्या होगा? पद रिक्त मान लिया जाएगा। ठीक? तो आपने अगर त्याग पत्र दे दिए हैं, किनको दे दिए हैं? सचिव को दे दिए हैं। कौन सचिव? कृषि विभाग के सचिव को दिए हैं। पंद्रह दिन के पहले भाई लिखित में आ सकते हैं, आप इसे वापस ले सकते हैं, लेकिन पंद्रह दिन के बाद अगर नहीं लिए तो पंद्रहवें दिन के बाद क्या है, आपका पद रिक्त मान लिया जाएगा जो है। तो ये बातें आपको ध्यान रखना, पहला किसको देंगे हम त्याग पत्र सचिव कृषि विभाग को देंगे। कितने दिन तक आप वापस ले सकते हैं? तो पंद्रह दिनों के भीतर आप इसे त्याग पत्र देने के बाद भी लिखित में इसको वापस लेने के क्या है, आप वहाँ पर लेटर यहाँ पर दे सकते हैं। नहीं देते हैं लेटर जो है तो पंद्रहवें दिन के बाद क्या होगा, फिर आपको, आपके पद को रिक्त यहाँ पर मान लिया जाएगा। तो दो सवाल यहाँ पर बनेगा धारा नंबर बयालीस क से। अब सवाल नेक्स्ट सवाल आता है यहाँ पे ध्यान रखना, पद की आकस्मिक रिक्ति पर क्या होगा तो, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, अगर पद की आकस्मिक रिक्ति हो गई है तो उस केस में यहाँ पर, उस केस के स्तर पर हम बात करते हैं तो बोर्ड के उपाध्यक्ष या किसी भी सदस्य, बोर्ड उपाध्यक्ष या किसी भी सदस्य की पदावधि के अवसान या समाप्त होने के पूर्व उसी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाने, उसके पद त्याग कर देने या उसके निर्हरित हो जाने या उसको हटा दिए जाने की दशा में यह समझा जाएगा कि ऐसे पद की आकस्मिक रिक्ति हुई है। तो आकस्मिक रिक्ति हो गई है, उस कौन कौन आधार को माना जाएगा? तो पहला आधार भी है कि उससे डेथ हो गया, त्याग पत्र दे दिया है, पद त्याग कर दिया है, पद के क्या अयोग्य घोषित हो गया है या उसको पद से हटा दिया गया है, तो इन सारे मामलों क्या माना जाएगा, इसे आकस्मिक रिक्ति माना जाएगा।
ठीक है तो कौन कौन से भैया ऑप्शन देख लो, ऑप्शन ये सब मिलेंगे आपको सवाल में। तो पहला क्या है, पदावधि अवसान के पूर्व समाप्त होने के पहले क्या है, उसकी मृत्यु हो जाए। तो भाई पहला ऑप्शन बता दूं आपको जो है, तो पहला ऑप्शन है मृत्यु हो गया हो। ठीक है, पहला ऑप्शन है आपका कि भाई उस मेंबर क्या हो गया, मृत्यु हो जाए, उसकी मृत्यु हो जाए। दूसरा पद त्याग कर दे, तीसरा अयोग्य निर्हरित घोषित हो जाए या उसे पद से हटा दिया जाए। ठीक है, तो इन चार आधारों पर क्या है, इन चारों ही आधारों पर उसके पद को आकस्मिक रिक्ति माना जाएगा। तो एक सवाल बनाया जाएगा कि भाई जो विपणन बोर्ड है, इस बोर्ड के उपाध्यक्ष अन्य सदस्यों को के, के पद को आकस्मिक रिक्ति कब माना जाएगा? तो ये एक दो तीन चार, चारों ऑप्शन दिखेंगे, तो उपरोक्त सभी आपको आंसर यहाँ पर लगा देना है। क्लियर है? मैं समझ पा रहा हूं आपको इस टॉपिक से जुड़े जो भी धाराएं आ रहे हैं वो बाकायदा समझ में आ रहा है। फिर भी किसी प्रकार का दिक्कत है, किसी प्रकार का डाउट जा रहा है, बिल्कुल कमेंट करके बताइए जो है, ताकि हम उसके हिसाब से क्लासेस और हम जो मॉडिफाई कर सकें और आपके सजेशन के हिसाब से इस क्लास को और बेहतर बनाने का प्रयास यहाँ पर करें जो है। अब आते हैं, अब ऐसे रिक्ति में, अब ऐसी रिक्ति यथाशीघ्र राज्य सरकार द्वारा नाम निर्देशन कर भरी जाएगी। तो भाई अब रिक्त हो जाए तो कौन भरेगा? तो, तो राज्य सरकार द्वारा उन पदों पर फिर से नाम निर्देशित करके नए मेंबर को भर्ती यहाँ पर या उनको अपॉइंटमेंट यहाँ पर दिया जाएगा। तो इस प्रकार नाम निर्देशित किया गया व्यक्ति ऐसे पद को अपने पूर्वाधिकारी की, देखो सवाल नंबर नेक्स्ट सवाल ना मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है भाई। मान लीजिए तीन साल तक मेंबर को रहना था, दो साल में क्या होगा, पद से पद त्याग कर दिया मान लीजिए, तो इसके बदले में दो वर्ष तक काम किया है, उसके बदले में हमको क्या है, नए मेंबर अगर आ रहा है तो कितने साल तक काम करेगा उसके बदले में, तो एक वर्ष के लिए काम करेगा, ध्यान रखना। तो सवाल ये पूछा रहा है, तो अपने पूर्वाधिकारी की बची हुई बची हुई अवधि तक के लिए क्या होगा, पद धारण यहाँ पर करेगा जो है। तो कब तक पद धारण करेगा, तो शेष जो अवधि उनका बचा होगा उनके कार्यकाल का ध्यान रखना है, या पदावधि का, तो उस कार्यकाल के लिए काम यहाँ पे करेगा। तीन साल काम करना था, दो साल के में क्या हुआ, पद त्याग कर दिया, मृत्यु हो गया, तो उसके बदले में जो नया मेंबर आएगा कितने साल तक पद काम करेगा, एक साल तक पद पर काम करेगा जो है। तो इस फैक्ट को याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर बताई जा रही है। फिर नेक्स्ट आता है जी, अब बात करते हैं, अगला बात करें तो धारा नंबर बयालीस ख है, इसमें बोर्ड के सदस्यों के वेतन भत्ते की बात यहाँ पर किया गया है। तो वेतन भत्ते कहां से मिलेगा, इसकी जानकारी मिलता है धारा नंबर बयालीस ख में मिलता है। तो बोर्ड के पदेन सदस्यों को छत्तीसगढ़ राज्य विपणन विकास निधि से, देखो सवाल ये पूछेगा ना, ये ऑप्शन में रहेगा छत्तीसगढ़ राज्य में, इसको अलग कलर से इसको ड्रॉ कर देता हूं ताकि आपको ध्यान में आए। तो क्या क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य विपणन विकास निधि से बोर्ड के सम्मेलनों में हाजिर होने के लिए या किसी अन्य कार्य को करने के लिए ऐसी बैठक फीस तथा भत्तों का भुगतान किया जाएगा जो कि राज्य सरकार द्वारा, ठीक है, समय समय पर नियत किए जाएंगे। तो भाई पूछा जाएगा, ध्यान रखना, भत्ते बोर्ड के सदस्यों के भत्ते कहाँ से प्राप्त होंगे? तो एक राज्य विपणन विकास निधि है, वहाँ से प्राप्त होगा। और इसको समय समय पर कौन तय करेगा? स्टेट गवर्नमेंट तय करेगा, इसमें कितना कम करना है कि बढ़ाना है, ये तय करेगा, स्टेट गवर्नमेंट तय यहाँ पर करेगा जो है। तो यहाँ पर सवाल आएगा, छत्तीसगढ़ राज्य विपणन विकास निधि यहाँ याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा कि भाई कौन उसके भत्तों के बारे में निर्देशन करते हैं, ठीक है, उनके सम्मेलनों में हाजिर होने के लिए, ठीक है, कौन से निधि से पैसा मिलता है भाई? छत्तीसगढ़ राज्य विपणन विकास निधि से उनको पैसा प्राप्त यहाँ पर होगी जो है। नेक्स्ट आते हुए सवाल यहाँ पूछा जाएगा, धारा नंबर है बयालीस, धारा नंबर है बयालीस ग है, इसमें बोला गया बोर्ड के सदस्य की निर्हताएँ, यानी कि बोर्ड के सदस्य जो हैं वो किन मामलों में अपने पद के लिए अयोग्य माने जाएँगे, इनकी जानकारी मिलता है धारा नंबर बयालीस के जो उपखंड ग नंबर है, जहाँ पर जानकारी हमको मिलता है। जो जो वर्ड हाईलाइट किया गया है उन्हीं उन्हीं को ध्यान रखिए, वही सारे आपके ऑप्शन में दिखेंगे जो है। ये पूरा ध्यान रखना, ये पूरा पूरा जो बेयर एक्ट की भाषा है, A to Z bare act की भाषा है, सरल भी है और कई जगहों पर कठिन भी है। और इसलिए हमने यहाँ पर जो काम की बातें हैं जिनको आपको बस जानना है, बाकी को इलेबोरेट करने की आवश्यकता नहीं है, मेन मेन बातों को आपको ध्यान रखना है। तो ये प्रयास हमने इस बुक का जो देखने के बाद प्रयास किए कि इस बुक में भी हम उन्हीं पॉइंट्स को यहाँ पे डाल सके जो है। तो ये आपको ध्यान रखना, जो जो हाईलाइट किया गया है उन्हीं आधार पर उनको पद के अयोग्य घोषित किया जा सकता है, पद से उनको हटाया जा सकता है। स्पेशल पॉइंट ये है ध्यान रखना कि धारा नंबर बयालीस ग है, धारा नंबर बयालीस ग है, इसको याद रखने की बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी इसी धारा के आधार पर जो है क्या है, जो मेंबर हैं सदस्य, उनको उन पद से निर्योग्य बताया जा रहा है, निर्हताएँ उनको बताया जा रहा है, अयोग्यता उनकी हो सकती है। तो पहला क्या है, तो कोई भी ऐसा व्यक्ति जो बोर्ड का सदस्य नहीं होगा, तो भाई देखो यहाँ जो जो हाईलाइट कहा गया है, ठीक है, इनके आधारों पर, इनके आधारों पर कोई भी बोर्ड के सदस्य नहीं होगा, यही बात यहाँ सदस्य नहीं होगा। तो पहला आधार क्या है, अगर व्यक्ति क्या हो जाए, अगर व्यक्ति अगर हो जाता है दिवालिया, ठीक है, और क्या है भाई दिवालिया केवल हो गया है ही नहीं भाई, न्याय निर्णयों में जो न्याय निर्णित दिवालिया मतलब किसी वाद में किसी केस में बाकायदा क्या है उसको दिवालिया घोषित कर दिया गया हो पहला, किसी अपराध में उसका क्या है सिद्ध दोष अपराधी ठहरा दिया गया हो, विकृत चित्त मन का हो, अनसाउंड माइंड का हो जो है, ठीक है, या फिर वैतनिक इस पद पर रहने के दौरान ही क्या हो गया, वो अन्य क्या है अन्य जगह पर संगठन में क्या है वैतनिक अधिकारी दूसरे में क्या पाता है सैलरी प्राप्त करके कर्मचारी में काम कर रहा हो, या इस अधिनियम की धारा अंठावन के अधीन दोषी पाया गया हो, ठीक, जिसने सदस्य जिस जिसने सदस्य की हैसियत से अपने पद का राज्य सरकार की राय में, राज्य सरकार की राय में क्या है वह है दुरुपयोग किया गया हो, ठीक है, और बोर्ड में उसका बना रहना जो है जन साधारण के हितों के लिए अपाय, अपायकर हो, अपायकर मतलब हानिकर हो, ठीक, तो इन आधारों पर उस किसी उपाध्यक्ष को या सदस्य को बोर्ड के मेंबर्स क्या है उनको हटाया यहाँ पर जा सकता है। फिर से रिपीट कर रहा हूं।
तो क्या क्या ऐसे आधार हैं जिनके आधार पर बोर्ड का जो मेंबर होंगे, जो सदस्य होंगे, उनको हटाया जा सकता है, उनको अयोग्य घोषित किया जा सकता है, निर्हताएँ उस पर लागू की जा सकती है। पहला, दिवालिया हो गया हो। न्याय निर्णित दिवालिया का मतलब होता है किसी केस में बकायदा उसको दिवालिया घोषित कर दिया गया हो। दूसरा, किसी केस में, किसी अपराध में उसको सिद्ध दोषी ठहरा दिया गया हो। तीसरा, विकृत चित्त का हो। चौथा, किसी बोर्ड के मेंबर होने के दौरान किसी अन्य पद पर काम करने के दौरान क्या पाता है, वहाँ सैलरी प्राप्त करता हो। ठीक, धारा इस अधिनियम के धारा अंठावन के अधीन क्या है, दोषी पाया गया हो। यह राज्य सरकार की राय में, राज्य सरकार का क्या है, जो व्यू है, राज्य सरकार जो मंशा है, सोच है, उसके अकॉर्डिंग जो क्या है, व्यक्ति जन साधारण के हितों के लिए क्या है, अपायकर हो। अपायकर का मतलब होता है, ध्यान रखना, हानिकर हो भैया। अपायकर का मतलब होता है कि अब व्यक्ति जो जन भावनाओं के अनुरूप काम नहीं कर सकता है, जन भावनाओं क्या है के अनुसार नुकसान हो सकता है, इन आधारों पर सदस्य को उनके पद से हटाया यहाँ पर जा सकता है। क्लियर है? आगे बढ़े। अब बात करते हैं नेक्स्ट आता है, यहाँ पर सवाल आता है कि अब ये जो धारा नंबर ध्यान रखना, इसमें है धा, धारा छियालीस है, जिसमें ध्यान रखना है आपको जो है आपके क्या बताया गया है, इसमें बताया गया बोर्ड के कर्तव्यों तथा कृत्य यहाँ पर बताया गया है। बोर्ड के कर्तव्यों तथा कृत्य के बारे में जानकारी यहाँ पर दिया गया है। ठीक, तो क्या है यहाँ पे ध्यान रखना, सबसे पहला आपको जानना है कि धारा नंबर जो चौवालीस में, धारा चौवालीस में विनिर्दिष्ट किए गए कृत्यों को जिन पर बोर्ड के निधि व्यय की जा सकेगी यथासंभव कार्यान्वित करेगा। यानी कह सकते हैं धारा नंबर जो चौवालीस है उनमें कौन कौन से ऐसे निधि है, कौन कौन से ऐसे फंड है जिस पर व्यय करना चाहिए, खर्च करना चाहिए, उस पर काम कर सकता है, उसको क्या है क्रियान्वित करने काम यहाँ पर करेगा। मतलब एक निधि है, कहाँ बताया गया चौवालीस में, उस निधि तक कैसे पैसा खर्च करना है ये तय करेगा। राज्य सरकार द्वारा उसे निर्दिष्ट किए गए समस्त विषयों पर सलाह देना, तो राज्य सरकार जिन जिन मामलों पर इनसे सलाह मांगेगा उन मामलों में सलाह देगा। ठीक, इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों के अधीन राज्य सरकार की ऐसी शक्तियों का जो बोर्ड के प्रत्यायोजित किए जाए प्रयोग, मतलब कह सकते हैं राज्य सरकार जो जो इनको जो है शक्तियाँ देंगे एक बोर्ड के तौर पर काम करने का, वो सारे काम यहाँ पर जो करेंगे, शक्तियों प्रयोग करेंगे। इसके अधीन बनाए गए नियमों और उपनियमों विधियों के उपबंधों के कार्यान्वित करवाएँ, मतलब इस बोर्ड के लिए जो भी नियम बनाए गए हैं, उपविधियाँ बनाए गए हैं, उनको क्रियान्वित कराएगा। कृषि मंडी समितियों का पर्यवेक्षण करना और नियंत्रण करना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको टिक लगा लीजिए। ये हमारा सवाल है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है, ठीक है, पूछा जाएगा सवाल यहाँ पे ध्यान रखना कि छत्तीसगढ़ कृषि समितियों को, कृषि मंडी समितियों का पर्यवेक्षण का अधिकार किसके पास है, तो बोर्ड के पास है। नियंत्रण करने की पावर किसके पास है, ये भी आपके बोर्ड के पास है। ऑप्शन में राज्य सरकार दिया जाएगा, विधानसभा दिया जाएगा, मुख्यमंत्री दिया जाएगा, राज्यपाल दिया जाएगा। आपको आंसर किसको लेना है, आपको बोर्ड का नाम लेना है, ध्यान रखना, बोर्ड आंसर यहाँ पे लेना है। तो कृषि जो मंडी समितियाँ होंगे उनका पर्यवेक्षण करने का पावर किसके पास होगा, तो छत्तीसगढ़ कृषि विपणन जो बोर्ड है उसके पास क्या होगा, पर्यवेक्षण का और कंट्रोल करने का, नियंत्रण करने की शक्ति यहाँ पर होगा जो है। क्लियर है? तो ये पॉइंट आपको ध्यान यहाँ पर रखना है।
इस बार बात करते हैं, लास्ट देख लेते हैं अब किन किन मामलों पर जो है राज्य सरकार को सलाह देगी। तो सलाह वाले पॉइंट को ध्यान रखना, यहाँ से भी सवाल पूछा जा सकता है। अब ये समय समय अपनी स्वेच्छा से भी क्या है, ये सजेशन स्टेट गवर्नमेंट को ये बोर्ड यहाँ पर देगा जो है। तो क्या देगा, पहला, कृषि उपज की कीमत नियत करने, कृषि उपज कीमत जो है नियत करने में अनुसरण किए जाने वाले सिद्धांत। तो कौन कौन से ऐसे सिद्धांत हैं जिन सिद्धांतों के तहत कृषि उपज के मूल्य तय किए जाने चाहिए, इनके बारे में रिकमेंडेशन देना पहला। नंबर दूसरा, नंबर दूसरा रिकमेंडेशन होगा मंडियों की दक्षता पूर्वक प्रबंधक प्रबंध करने के लिए की जाने वाली कार्रवाई, मतलब किस प्रकार से मंडियों को हम जो है क्या करें, पूरे उनकी कैपेसिटी से, पूरी उनकी क्षमताओं से हम क्या करें, संचालित करें, उसके लिए कार्रवाई क्या क्या किया जा रहा है, मंडियों कैसे सही तरीके से संचालित हो सके, मंडियों कैसे कृषि फसल सही तरीके से बिक सके जो है, इन सारे के लिए क्या है कार्यवाही क्या क्या की जा रही है, इनके बारे में भी सलाह वहाँ पर दिया जाएगा, या कैसे और बेहतर तरीके से हम कर सकते हैं, कैसे इसको और बढ़ा सकते हैं, इस पर सलाह यहाँ पर दिया जाएगा। वह रीति जिसमें कृषि उपज की आमद के आंकड़े, कृषि उपज के प्रेषणों संबंधी आंकड़े संकलित किए जाने चाहिए तथा बनाए रखने के लिए या सारित किए जाने वाले, तो इन सभी मामलों में मतलब कह सकते हैं कृषि उपज के कितने आ, कह सकते हैं आवक आ रहा है, कितना उनके जो है मद कितना है, कृषि उपज केवल एक ही हो सकता है क्या, बहुत सारे हो सकते हैं, कई प्रकार कृषि हो सकते हैं। आपने खरीफ फसल सुने होंगे, रबी फसल सुने होंगे, तो जो अलग प्रकार जो आंकड़े आ रहे हैं विभिन्न फसलों का, उनको हम कैसे बेहतर तरीके से हम क्या है संचालित करें, जो है कैसे उसका रिकॉर्ड मेंटेन करें, इनके बारे में सजेशन। इस अधिनियम में या उसके लिए बनाए गए नियमों में संशोधन, कोई ऐसा विषय जो इस अधिनियम के उपबंधों को कार्यान्वित करने के लिए आवश्यक हो, तो ऐसा कोई और बेहतर कह सकते हैं, कोई बातें हो सकती हैं जो इस अधिनियम को और बेहतर तरीके से एग्जीक्यूट कराना हो, प्रभावी रूप से क्या कराना हो, लागू कराना हो, इन मसलों पर राज्य सरकार को समय समय पर अपनी स्वेच्छा से यहाँ पर सजेशन दे सकती है। तो सजेशन किन मामलों में दिया जाएगा, ये भी एक सवाल बनाया जा सकता है। अब फाइनली हम देखते हैं कि इस टॉपिक से रिलेटेड जो है कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फिर से लेके आया हूँ, चार महत्वपूर्ण सवाल लाया हूँ, शुरू से लेके इस आखिरी ऑब्जेक्टिव सीरीज तक, मतलब ऑब्जेक्टिव के इस पेज तक अगर आप आ चुके हैं तो आप मुझे चार बहुत ही सरल और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिनका आंसर मुझे यहाँ बताइएगा। सवाल इसी स्टैंडर्ड का होगा, इसी प्रकार का होगा, आसानी से आपसे बन जाएगा यदि आप इस लेक्चर को शुरू से लेके अब तक देखे हैं। तो एक पहला जो सवाल है, सवाल पहला क्या बोल रहा है कि छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड का, छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड का गठन कौन करता है? गठन कौन करता है? तो भाई देखो ऑप्शन क्या है, स्टेट गवर्नमेंट भी है, विधानसभा, राज्यपाल, इनमें से कोई नहीं है। तो मैंने बताया जो है बोर्ड का गठन कौन करेगा, राज्य सरकार करेगा। तो आंसर हो जाएगा ए, राज्य सरकार कृषि विपणन बोर्ड के क्या करता है, गठन करता है। कौन से धारा में? तो धारा नंबर क्या है जी, 40 है, ध्यान रखना, 40 से ध्यान रखेंगे। और मैंने ये बताया था एक और धारा है जहां पर इसके गठन और क्या है उसके संरचना प्रावधान किया गया है। अगर आप इस लेक्चर को शुरू से देख रहे हैं तो कमेंट करके जरूर उसका आंसर मुझे बताइएगा। तो ध्यान 40 में क्या किया है, गठन के इस मतलब बोर्ड के स्थापना की बात किया गया है, लेकिन एक और धारा है जहां पर बोर्ड के गठन और उसकी संरचना की बात किया गया। मैंने क्लास में बाकायदा बताया हूं, मैं इस लेक्चर में बताया हूं, अगर आप शुरू से देखे हैं तो उसको कमेंट करके जरूर मुझे बताइएगा। फिर छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड के गठन का उल्लेख, ये बात देखो ध्यान रखिए, ध्यान रखिए, ध्यान रखिए। तो यहां पर भी ऑप्शन के हिसाब से हमें आंसर क्या लेना है, 40 नंबर धारा में इसके बोर्ड गठन स्थापना की बात हमारा देखने को मिलता है। तो इस ऑप्शन के हिसाब से हमें आंसर लेना क्या है, 40 इसका राइट आंसर यहां पर होगा। अब आते हैं किन आधारों पर छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड के सदस्य को अयोग्य या निर-, निर्हताएं घोषित किया जा सकता है, ध्यान रखना है। तो ऑप्शन देखिए जो है दिवालिया, विकृत, सिद्ध दोषी, किसी अपराध का सिद्ध दोषी हो जाए, और लास्ट है ऑल ऑफ दिस, उपरोक्त सभी। तो क्या आंसर होगा? तो बिल्कुल सही है आंसर है उपरोक्त सभी, इसका राइट आंसर होगा। अभी मैंने कुछ टाइम पहले बताया जो है निर्हताओं को पूरा अकॉर्डिंग यहाँ पर लिया गया है, और इसलिए आपको प्रयास होना चाहिए कि भाई लॉ को आप जो है बेसिक बेसिक चीजों देखिए, उन सब आपको क्लियर ओरिएंटेशन होना चाहिए, ऑब्जर्वेशन होना चाहिए, जिससे आप बेहतर तरीके से आंसर निकाल पाए। तो दिवालिया, विकृत और सिद्ध दोषी तीनों सही आंसर, इसलिए उपरोक्त सभी होगा। फिर पूछा गया है छत्तीसगढ़ कृषि विपणन बोर्ड के उपाध्यक्ष और सदस्यों की पदावधि कितने साल की होती है? तो भाई डेफिनेटली क्या होगा, 3 साल की होगी, लेकिन समय से पहले क्या है उनको पद पर हटाया जा सकता है अगर क्या है, अगर उनको निर्हताएं घोषित कर दी जाती है या किसी निर्हता के आधार पर उसको राज्य सरकार पद से हटाया यहाँ पर सकती है। यहाँ पर मुझे बताइए जो है अगर मान लीजिए कोई सदस्य है, कोई मेंबर है, किसका, विपणन बोर्ड का मेंबर है, अगर वो 2 साल तक पद पर बना रहा, 2 साल तक अपने पद पर काम किया है, या 2.5 साल तक मान लीजिए 2.5 साल तक अपने पद पर बना हुआ है, काम किया है, लेकिन 2.5 साल के जो अंतिम है, जैसे 2 साल और क्या हुआ 6 महीने लागू हुआ, वैसे उनको निर्हताएं घोषित कर दिया गया। तो उस सदस्य के बदले में नया मेंबर जो आएगा वो कितने समय तक काम करेगा? सवाल मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, मेंबर 3 साल तक रहते हैं अपने पद पर, लेकिन 2.5 साल होते ही एक व्यक्ति को यह है, एक मेंबर को निर्हताएं लागू कर दिया गया, आयोग घोषित कर दिया गया, उसके बदले में जो नया मेंबर आएगा वो कितने साल तक अपने पद पर बना रहेगा, मुझे कमेंट करके बिल्कुल बताइएगा। इस चीज में मापूंगा जो है, महसूस करूंगा आपको चीजें समझ में यहाँ पर आ रही है। और किसी प्रकार का दिक्कत जाएगा तो बिल्कुल आप जो कमेंट करिए, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। इस लेक्चर का पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो COMPETITION ACADEMY के जो टेलीग्राम चैनल है उसमें जाके इसे डाउनलोड करके आप स्टडी इसको कर सकते हैं।
तो आज के इस जो सेशन था, इसमें बेसिकली हमने पढ़े जो है कि किस प्रकार से छत्तीसगढ़ राज्य कृषि विपणन बोर्ड काम करता है, गठन कौन से धारा, क्या निर्भरताएं होती हैं, क्या कर्तव्य और शक्तियां हैं, इनको आज के सेशन में समझे। अपेक्षा करता हूं इसको आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। फिर भी कोई शिकायत है, कोई सलाह है तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आपके द्वारा दिए गए प्रतिक्रिया हमें सकारात्मक ऊर्जा देगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।